तैयार बैठे हो? बहुत अच्छे से। ज़रा पीछे मुड़ के घर वालों की खुशी देखो कि सुबह आठ बजे उठ रहे हो तुम। तो चलो आज राज खोल देता हूं, उसके बाद वीडियो चालू करूंगा कि ये सुबह आठ बजे क्यों आना, क्योंकि घर वालों की सबसे पहली प्रॉब्लम तुम्हारे साथ ये रही है कि तुम सुबह जल्दी नहीं उठते हो। और अगर तुम्हारे पीछे खड़े हुए घर वाले हंस रहे हैं, मुस्कुरा रहे हैं या देख के हैरान हैं कि यार ये बच्चा सुबह आठ बजे उठ के कैसे पढ़ाई कर रहा है, तो देखो तुमने आधी जंग वहीं जीत ली है। तभी तो मैं कहता हूं कि commercebaba एक एक्सपीरियंस है। जिनको बहाने मारने वो अभी भी बहाने मार रहे हैं, हम नहीं कर पा रहे हैं, नहीं हो पाएगा ये और वो, लेकिन तुम लोग चैंपियंस हो। तुम लोगों ने वो कर दिखाया है जो वाकई में आज ट्वेंटी ट्वेंटी का बोर्ड तुमसे डिमांड कर रहा है, एक कमिटमेंट, एक सीरियसनेस। और अगर इसी शिद्दत से और गहराई में तैयारी करनी है या और डिटेल्ड वीडियोस चाहिए कि नहीं भैया हमें तो बहुत ही डेप्थ में जाना है, तो आप सबके लिए सिर्फ एक डिसीजन लिया कि आप सबके पास एक हम्बल बंडल होना चाहिए। तो आप commercebaba की ऐप डाउनलोड कर सकते हो और स्टोर सेक्शन में से हम्बल बंडल ले सकते हो। अगर आपको इन डेप्थ डिटेल्ड वीडियोस चाहिए, commercebaba के गेस्ट पेपर्स चाहिए और commercebaba के वो शॉर्ट नोट्स चाहिए जो बाकी जगह दस दस पंद्रह पंद्रह पेजेस के हैं, आप उनको तीन से चार पेजेस में निपटा सकते हो। अगर आपको चाहिए, you can always go to our Commerce Baba app और स्टोर सेक्शन में twenty days pledge humble bundle available है। शुरू कर।
कहते तू होता कौन है कहने वाला, कहते कौन बातें तेरी सुनने वाला, मुझको ना लेना देना इससे जितने नकली बैठे घर पे सबको एक साथ किया डिसमिस, किया डिसमिस, सबको एक साथ किया डिसमिस।
आज मैं सबसे पहले शुरुआत करूंगा या श्री गणेश करूंगा इकोनॉमिक प्लानिंग के साथ। बड़ा ही इंटरेस्टिंग बनाना है आईडी को और ऐसे दुनिया के सामने छाती चौड़ी करके खड़े होना है कि भैया पढ़ना है ना आईडी बाबा जी के फ्लेवर के साथ पढ़ना, वरना तो मत पढ़ना। हाँ भैया, तो, आ, मिक्स्ड इकोनॉमिक सिस्टम जब हमारे भारत में अपना लिया गया तो भारत सरकार का अगला अध्याय क्या था? बात सिंपल सी थी, पुअर, अंडर डेवलप्ड और स्टेगनेंट इकोनॉमी जो हमारी थी उसको फिर से रिवाइव करना, जो हमें एक तरीके से तोहफे में देखी गई थी ब्रिटिश गवर्नमेंट। हम इतने बैकवर्ड थे कि हम IECONOMIC DEVELOPMENT में भी बैकवर्ड जाने लगे थे।
ये हालत हमारी भारत इकोनॉमी की होने लगी थी या भारतीय इकोनॉमी की होने लगी थी। और हमारा सिर्फ एक काम था कि जिस तरीके से हमने मिक्स्ड इकोनॉमिक सिस्टम को अपनाया है उस तरीके का ग्रोथ रेट भी हमें देखने को मिले। और भारत सरकार को इस समय सबसे ज्यादा जरूरत थी इकोनॉमिक प्लानिंग की, यानी एक प्लान क्रिएट करने की, एक कॉन्शियस डिसीजन लेने की जरूरत थी कि ये प्लान कैसा होगा। और इकोनॉमिक प्लानिंग के अंदर कुछ नहीं होता, बस ये डिसाइड होता है जो मैंने लास्ट वीडियो में भी डिस्कस किया था, what to produce, how to produce and for whom to produce. और ऐसा नहीं है कि इसको बस यूं ही कर लिया गया, इसके लिए पूरे भारत के अंदर कॉम्प्रहेंसिव स्टडी की गई और ये पता किया गया कि किस चीज़ की ज़रूरत है और किस चीज़ की नहीं। अब यहाँ पे दो चीज़ें मैं तुमसे बड़े स्ट्रिक्टली लिखने को बोलूँगा और मैं चाहूँगा कि तुम लिखो। तो पहला आता है the industrial policy resolution 1948 and the directive principles of the Indian constitution. The directive principles of the Indian constitution, जी हाँ मैंने दो बार बोला क्योंकि इन दो ने मिलकर ये डिफाइन किया कि पब्लिक सेक्टर का रोल क्या होगा जब हम इकोनॉमिक प्लानिंग करेंगे। ये दो चीजें अच्छे से लिख लेना, मेरे साथ याद कर रहे हो तो बाबा जी की बात जरूर मानते चलना। और हाँ, यहाँ पे प्राइवेट सेक्टर को कुछ ज्यादा खासा अटेंशन नहीं, नहीं दिया गया। प्राइवेट सेक्टर को बोला हाँ तुम भी करो, मतलब एनकरेज कर दिया, जैसे बच्चे को चाले नहीं लगा देते कि हाँ तू भी कर ले भाई, ऐसे ही प्राइवेट सेक्टर को भी बोला गया हाँ आप भी करो, लेकिन फोकस यहाँ पे सिर्फ एक पे था और वो था हमारा पब्लिक सेक्टर। और इसी इकोनॉमिक प्लानिंग को बहुत अच्छा बनाने के लिए, इंप्रेसिव बनाने के लिए, इंपैक्टफुल बनाने के लिए प्लानिंग कमीशन का गठन किया गया सन 1950 में, 1950 में, और हमारे प्रधानमंत्री को, the prime minister of India को इसका चेयरमैन बनाया गया। ये भी लिख लेना। और जो पर्पस था इस कमीशन का वो सिंपली था to carefully assess the natural and human resources. ये देखना कि नेचुरल और ह्यूमन रिसोर्सेज को किस तरीके से इस्तेमाल में लाया जा रहा है and trying to find the optimum utilization of these resources, और किस तरीके से इनको बेस्ट पॉसिबल वे में यूज किया जा सकता है। जैसे कि हमारा भारत हमेशा से कृषि प्रधान देश रहा है और भारत सरकार को ये पूरा भरोसा था कि अगर हमने अपनी कृषि को और ज़्यादा प्रोत्साहन दिया, यानी और ज़्यादा एनकरेजमेंट दिया, तो बहुत आगे जाएंगे हम। ज़मीन से जुड़ा और अपनी माटी से जुड़ा हुआ इंसान कभी भी पीछे नहीं जाता अगर अपना पूरा भरोसा हो तो। और यही भारत सरकार ने किया और आज हम इस लेवल पे आके खड़े हैं। और इसी प्लानिंग कमीशन ने ये प्लानिंग का जो तरीका है ये हर पाँच साल के लिए फिक्स कर दिया और तभी से वो एरा चालू हुआ जिसे हम बोलते हैं फाइव ईयरली प्लान, जो कि आज तक आप देखते हैं पॉलिटिकल पार्टीज के एजेंडा में। तो इसी बात से हमारे नेक्स्ट टॉपिक पे आते हैं और वो है हमारा the goals of five yearly plan. आखिर ऐसे क्या गोल्स बनाए गए कि हर पांच साल में अचीव करने हैं और जो आज तक आपको देखने को मिलते हैं। तो भारत सरकार ने यहाँ पे goals of five yearly plan को दो मेजर एजेंडाज में बांटा।
या दो मेजर अध्याय में बांटा। आ, पहला बोला to remove the economic backwardness of the country, जो हम मॉनेटरी लेवल पे बहुत पिछड़ चुके थे उसको पूरी तरह से ख़त्म कर देना। And when it comes to the output of the economy, हम कितना प्रोडक्शन कर रहे हैं, ये सब कर रहे हैं, उसको लेके हम दूसरे अध्याय पे आए एंड वो था to make India a developed economy, self reliant economy, कि हम जो भी करें अपने बलबूते पे करें। और हाँ, सिर्फ यही नहीं, ये जो हमारे फाइव ईयरली प्लान्स बनाए गए इसके अंदर ये भी ध्यान रखा गया कि जो weaker sections of the economy होते हैं ना, उनको भी इस इकोनॉमिक प्रोग्रेस से जो भारत सरकार करेगी, economic progress of the nation से फ़ायदा हो, उनको भी लगे कि यार हम भी पार्ट हैं, हम गरीब हैं तो हमें पिछड़ा समझ के छोड़ नहीं दिया गया है, उन वीकर सेक्शंस को भी कहीं ना कहीं ग्रोथ का फायदा हो। और इसी के साथ फर्स्ट फाइव ईयरली प्लान को लॉन्च किया गया फर्स्ट अप्रैल 1951 को, जो कि चला थर्टी फर्स्ट मार्च 1956 तक। इन फाइव ईयरली प्लान्स के अंदर लिस्ट बनाई गई बेसिक गोल्स जो इंडियन गवर्नमेंट को अचीव करने हैं for the development of our nation. और यही गाइडिंग प्रिंसिपल्स की तरह भारत सरकार की मदद करते रहे जब भी फाइव ईयरली प्लान्स को बनाया गया। ये चार गोल्स थे, पहला ग्रोथ, दूसरा मॉडर्नाइजेशन, तीसरा सेल्फ रिलायंस। ये बेसिकली चार गोल्स थे। पहला था ग्रोथ, दूसरा था मॉडर्नाइजेशन, तीसरा था सेल्फ रिलायंस और चौथा था इक्विटी। तो यार चलो शुरुआत करते हैं कि ग्रोथ से आखिर हमारे भारत सरकार का क्या मीनिंग था, ग्रोथ किस चीज में बोलना चाहते थे। तो मैं जैसा तुम्हें बता रहा हूं कि अगर हमें डेवलप्ड इकोनॉमी बनना है तो हमें सेल्फ रिलायंट बनना पड़ेगा, हमें आउटपुट पे ध्यान देना पड़ेगा, हमें यह देखना पड़ेगा कि instead of being an importer country we should become an exporter country. हम इतना प्रोड्यूस करें कि दुनिया वाले हमसे खरीदना चाहें, ऐसा ना हो कि हम दूसरों पे डिपेंडेंट हैं। मतलब वो बेस्ट फीलिंग होती है कि माँ के हाथ का खाना हम खुद तो खा रहे हैं, हमारे पड़ोसी भी उसकी तारीफ कर रहे हैं। उसमें मज़ा नहीं आता कि पड़ोसी हमारे घर पे देके चले गए। जब हमारे देश की तारीफ होगी तो हमारा सीना चौड़ा होगा, और इसी से रिलेटेड था हमारा ग्रोथ। तो शुरू करते हैं ग्रोथ के साथ। जैसा मैंने बताया वैसे ही सिंपल इसकी डेफिनेशन भी है। Growth refers to the increase in the output capacity of any nation. जितना आउटपुट बढ़ेगा कंट्री उतनी ही ग्रो करेगी। तो ग्रोथ किसको बोला गया? अगर मैं और डिटेल में जाके इसको बताऊं तो ग्रोथ को डिवाइड किया गया तीन पार्ट्स के अंदर। पहला, either a large stock of productive capital. Now what does productive capital means? एक ऐसा पैसा या एक ऐसा इन्वेस्टमेंट जो आपको प्रोडक्शन करके दे, या फिर larger size of supporting services जैसे banking हो गया, ट्रांसपोर्टेशन हो गया, इंश्योरेंस हो गया। अगर आप इसमें भी अपने आप को स्ट्रांग बना रहे हो और स्ट्रांग होल्ड रख रहे हो, हमारे भारत में जैसे ये चीजें काफी आज के टाइम पे पॉपुलर भी हैं, तो ये सर्विस सेक्टर अगर आपका स्ट्रांग है तो ये भी ग्रोथ की एक अपनी निशानी है। और increase in the efficiency of productive capacity या प्रोडक्शन एंड सर्विसेज। अगर आपकी प्रोडक्टिव कैपेसिटी भी बढ़ रही है, अगर आपका प्रोडक्शन और इंक्रीज हो रहा है या सर्विसेज आपकी इंप्रूव हो रही है, तो ये भी ग्रोथ का अपना एक अलग साइन होता है। इन सबको जोड़ दो तो आप ग्रोथ को डिफाइन कर सकते हो, आउटपुट इन एवरी सेंस। तो यहाँ ग्रोथ को डिनोट किया गया ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट से, जो हमारे भारत में हर आए दूसरे साल का इशू होता है कि जीडीपी कभी अप जा रहा है, जीडीपी कभी डाउन जा रहा है, हमें रीजन नहीं पता, लेकिन हम जब भी बात करते हैं ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट की बात करते हैं, और ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट कुछ नहीं है, it is all about the output of the nation. Bharat के अंदर सारी इंडस्ट्रीज मिलके कितना आउटपुट जनरेट करें, फर्क नहीं पड़ता उससे लिज्जत पापड़ बनाए जा रहे हैं या फिर मैंगो बाइट बनाई जा रही है। It's all about the totality of production. या तुमने विमान बना लिया हो, स्पेस शटल बना ली हो, it is all about all the production. जो प्रोडक्शन हो रहा है वो पिछले सालों के मुकाबले बढ़ रहा है या कम कर रहा है, ये होता है जीडीपी यानी gross domestic product of any nation. और जीडीपी जो है वो एग्रीकल्चर सेक्टर हो गया, इंडस्ट्रियल सेक्टर हो गया, सर्विस सेक्टर हो गया, सबसे डिराइव की जाती है। मैं बार बार इस चीज़ पे एम्फेसाइज कर रहा हूं कि फर्क नहीं पड़ता तुम किसके बारे में बात कर रहे हो, it all contributes to output. और जब हम एक साल के अंदर अंदर ये चीज़ को एनालाइज करते हैं, डिटेल में उसके डेटा निकालते हैं, तो उसको जीडीपी नाम दिया जाता है। फिर बात आती है मॉडर्नाइजेशन की। तो ग्रोथ की जब मैंने आपको डिटेल में पूरी डेफिनेशन बता दी, पूरा मीनिंग बता दिया, तो मॉडर्नाइजेशन क्या है? मॉडर्नाइजेशन है एडवांसमेंट इन टेक्नोलॉजी। हम कितनी जल्दी नई टेक्नोलॉजी को अडॉप्ट कर लेते हैं। You know, uh, हर तरीके के लोग पाए जाते हैं मोबाइल फ़ोन चलाने वाले। मैं इसलिए हकला था क्योंकि मुझे एक एग्जांपल याद आया। uh, आपको पता चल जाएगा कि कौन कितना टेक्नोलॉजी फ्रेंडली है और कौन कितना नहीं है। अगर आप अपने मम्मी पापा को देखेंगे तो वो हमेशा फ़ोन होल्ड करके ऐसे चलाएंगे, और आप बीइंग सुपरस्टार आप हमेशा एक हाथ से ही पूरा फ़ोन चला लेते हैं। कहाँ कहाँ से कैसे कैसे वो आपको मालूम है। So this is technological differentiation, this is technological advancement जो दिखता है हमारी इकोनॉमी के अंदर जब हम दूसरे दूसरे लोगों को एनालाइज करते हैं। ये चीज़ इंडिया के अंदर बहुत ज़रूरी है। इंडिया को नई टेक्नोलॉजी को अडॉप्ट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। हाँ ठीक है, हम कृषि प्रधान देश हैं, हाँ हमारे कल्चर में वो चीज़ नहीं है, हमारे ट्रेडिशन में वो चीज़ नहीं है, हम मना नहीं कर रहे, लेकिन आपको दुनिया के साथ चलना पड़ेगा। आप साड़ी पहनते हैं, आप सूट पहनते हैं, आप धोती कुर्ता पहनते हैं, लेकिन मोबाइल फ़ोन भी रखते हैं। If you can not ignore the technology, at least at some point of time you have to adopt that technology on a serious basis, not just for the entertainment purposes. और इसी के साथ साथ मॉडर्नाइजेशन का दूसरा पॉइंट भी निकल के आता है और वो है चेंज इन सोशल आउटलुक। मैं आज के टाइम पे इतना कॉन्शियस हूँ और ये चीज़ें जानता हूँ कि मैं सबसे ज़्यादा चीज़ों में बिहेवियर में चेंजेस देख रहा हूँ लोगों के, और मेरे अंदर जो लाइफ में चेंज आया है, जो मैंने लाइफ में over the period of time changes देखे हैं और जो लेसन सीखे हैं, वो ये है कि मेरे लिए भगवान कुछ नहीं होता, लेकिन मेरे, मेरे लिए माँ बाप सब कुछ है और मेरे लिए वही भगवान का रूप है। तो आपकी भी आइडियोलॉजी, आपकी भी सोच में चेंजेस आ रहे हैं, आपको भी अपने चेंजेस लाने पड़ेंगे जब आप चीज़ें सोचते हो, जब आप चीज़ें करते हो। आ, मैं भी काफ़ी बैकलैशेस झेलता हूँ जब मैं भी कोई चीज़ नहीं करता हूँ या मैं कोई यूनिक चीज़ करता हूँ, लेकिन मैं जानता हूँ अगर मैं सही कर रहा हूँ, मैं गलत नहीं हूँ, तो मैं उस चीज़ को कंटिन्यू करता हूँ। And that is all about change in social outlook. अगर आप चीज़ों को अडॉप्ट कर सकते हो, अगर आप चीज़ों को अपना सकते हो, तो आपको अपनी सोच भी बदलनी पड़ेगी, जिसको माना जाता है मेंटल रेवोल्यूशन यानी मानसिक क्रांति। फिर आ जाते हैं सेल्फ रिलायंस पे, overcoming the need of external assistance. अंग्रेजी बोला गया, लिख लेना। Overcoming the need of external assistance की मतलब यह है कि मुझे किसी की जरूरत नहीं है, जो मैं करूंगा खुद करूंगा। अब भारत इग्नोरेंट नहीं हो सकता, भारत एरोगेंट नहीं हो सकता, लेकिन भारत अडॉप्ट तो कर सकता है चीजें।
यहां पे कहने का मतलब क्या है? सेल्फ रिलायंट बनो, समृद्ध बनो। जो चीजें घर में हो सकती हैं बिल्कुल बनाओ, जो चीजें घर में कर सकते हो बिल्कुल करो, जो नहीं कर सकते किसी भी एंगल से उसके लिए बाहर के देशों पर रेफर करो या प्रेफर करो, तुम्हारे ऊपर है। घर में खाना बनाया जा सकता है, घर का खाना खाओ, बार बार रेस्टोरेंट मत जाओ। लेकिन हाँ, अगर आप जानते हैं कि मोबाइल फोन घर में नहीं बन सकता तो खरीद के ले आओ, सिंपल सी बात है। तो ये चीजें जो हैं ये हमारी आती हैं सेल्फ रिलायंस के अंदर, यानी खुद के लिए खुद के ऊपर डिपेंडेंसी। हमारी इकोनॉमी से भी यही एक्सपेक्ट किया गया। जब growth of five yearly plans देखा गया तो उसके अंदर सेल्फ रिलायंस को भी उतनी इंपॉर्टेंस दी गई कि जो हम खुद कर सकते हैं वो हम दूसरों से नहीं करवाएंगे या दूसरे नेशंस पे डिपेंडेंट नहीं होंगे। यानी फॉरेन डिपेंडेंस और फॉरेन इंटरफेरेंस दोनों को खत्म कर दिया गया। ये पॉलिसी थी हमारे भारत की सेल्फ रिलायंस बनने की, सेल्फ रिलायंट बनने की। फॉरेन डिपेंडेंस भी हटाओ, फॉरेन इंटरफेरेंस भी हटाओ, जहां जरूरत नहीं है वहां इग्नोर मारो, इकोनॉमिक ग्रोथ करो, डेवलपमेंट करो अपने बलबूते पे, अपने रिसोर्सेज पे। लास्ट पॉइंट आता है equity. Economic prosperity should be availed by all the sections of the society. Economic benefit ऐसा नहीं होना चाहिए कि rich becomes richer and poor becomes poorer, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। When it comes to economic prosperity, यहां पे मेरा टर्म सुनना क्योंकि ये तुम्हें बोर्ड में लिख के आना है। इक्विटी मतलब इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी, इक्विटी मतलब सद्भावना नहीं होता, सिर्फ सद्भावना नहीं होता, इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी होता है। That means when it comes to economic benefits it should not go just to richer. अगर हम भारत सरकार हैं, अगर हम पब्लिक सेक्टर हैं, तो हम ये जानते हैं कि हमारी ये जिम्मेदारी बनती है हमारे सिटीजन्स के लिए कि हम उनको बेनिफिट पहुंचाएं अगर वो खुद से वो चीज़ अफोर्ड नहीं कर सकते हैं। और यही किया गया जब बात आई इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी की, इक्विटी की, कि हाँ भाई जो अपनी मेहनत का कमा रहा है उसको कमाने दो, लेकिन जो इस लायक नहीं है या जो इतना लिटरेट नहीं है, जो या poor section of the society के अंदर है, उसको इकोनॉमिक बेनिफिट भारत सरकार खुद से दे, फंडिंग से दे, टैक्सेस के थ्रू दे। हर एक आम इंसान को उसकी बेसिक ज़रूरतें तो मिलें, जिसको नाम दिया गया फूड, क्लोथिंग एंड शेल्टर, रोटी, कपड़ा और मकान। ये बेसिक नेसेसिटीज बेसिक प्रोवाइड कराना भारत सरकार की जिम्मेदारी है। अगर उसके नागरिक भूखे सोने लगे, बिना छत के रहने लगे, तो ये भारत सरकार के लिए एक बहुत बड़ा धब्बा है, जिसको खत्म किया गया हमारे फाइव ईयरली प्लान के अंदर इक्विटी पॉइंट के साथ। तो भाई मैंने पूरी कोशिश की है कि जितने भी हमारे ह्यूमैनिटीज़ वाले बच्चे हैं या ह्यूमैनिटीज़ के अलावा जो बेसिक commerce वाले बच्चे भी हैं या जिन्होंने भी economics ऑप्शनल लिया है, उनको पूरी क्लैरिटी रहे। मेरा फोकस ये रहता है कि मैं ऐसे को नहीं समझा रहा जिसने ऑलरेडी पढ़ रखा है, मैं ऐसे को समझा रहा हूँ जिसने कभी नहीं पढ़ा हो। तो इसके नोट्स बना लेना, अच्छे से लिख लेना, समराइज कर लेना और एक बार फिर से रिवाइज कर लेना, ताकि तुम्हें इसका 100% आइडिया हो जाए। मिलता हूं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाबा जी की तरफ से धन्यवाद।
कहते कौन बातें तेरी सुनने वाला, मुझको ना लेना देना इससे जितने नकली बैठे घर पे सबको एक साथ किया डिसमिस किया सबको एक साथ किया।